हेलो गाइस तो कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है सभी लोग अच्छे होंगे। तो भाई काफ़ी दिन से वीडियो नहीं आ रही है तो मैं बता दूं कि भाई मेरी तबीयत हो रखी थी ख़राब, तो अभी कुछ पहले से मैं बेटर फील कर रहा हूँ। तो अभी वीडियो बना रहा हूँ आप सभी के लिए, एक छोटी सी वीडियो लेके आया हूँ भाई।
जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी और लाइक ज़रूर करना वीडियो को, सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर देना फटाफट से।
तो मैंने जैसा कि आपको बताया था कि मैंने अपनी bike की service करवाई थी भाई। मेरे पास pulsar 125 cc है bajaj की, तो कंपनी काफ़ी अच्छी bike देती है आपको, नो डाउट bike काफ़ी अच्छी है, बहुत अच्छे से वर्क करती है और भाई परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छी है 125 cc के हिसाब से, और एवरेज भी अच्छा खासा निकाल के दे देती है गाड़ी आपको। लेकिन भाई एक बात बता दूं आपको, अगर आप service करवाने के बारे में सोच रहे हैं तो भाई हमारे पास में दो ऑप्शन होते हैं, हम बाहर भी service करवा सकते हैं या फिर एजेंसी में जाके भी service करवा सकते हैं। तो अभी मैं आपको एजेंसी के लिए बता देता हूँ कि भाई मैंने अपनी bike को भेजा था एजेंसी में service के लिए। तो जैसे कि एजेंसी में service को आपको पता ही है कि अच्छे से service होती है, इसलिए हम एजेंसी में भेजते हैं। लेकिन भाई मैंने जैसे bike एजेंसी में भेजी ना अपनी service के लिए, तो भाई उन्होंने ना bike को इतने गंदे तरीके से असेंबल किया है ना कि मैं आपको क्या ही बताऊं। तो मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट डाल देता हूँ। एक तो bike का जो हेड होता है ना, मतलब जो वाइज़र बोलते हैं जिसको हम सामने की तरफ हुड, उसको दिखा दे, देख लीजिए आप किस तरीके से बंद किया है उन्होंने। उसमें नीचे की तरफ ये इधर दिख रही होगी आपको, उसमें जगह छोड़ दी गई है काफ़ी। उसको भी पता नहीं क्या सोच के उन्होंने कैसे काम किया है। और भाई जो हमारी bike में जैसे ब्रेकिंग वगैरह तो ओपन करने के लिए वो चैन सेट वगैरह बोला था मैंने उनको चेंज करने के लिए, तो bike के ना भाई चैन सेट से इतनी गंदी तरीके की आवाज़ आ रही है ना पिछले टायर की तरफ से, ज़रा सा bike में गड्ढा लगता है कि bike खड़खड़ खड़खड़ करती है पूरी गंदे तरीके से। तो भाई गलती किसकी है मैं ये समझ नहीं पा रहा हूँ कि कंपनी इतनी अच्छे से बना के दे रही है भाई, फिर इन लोगों को पता नहीं क्या दिक्कत है। और पेड service में ये हाल है भाई, सोचो आप फ्री में कैसा काम करते होंगे। सत्रह सौ रुपये का बिल आया है भाई, इसमें सौ दो सौ रुपये एक्स्ट्रा देके मैं अपनी बुलेट को ठीक कर लेता हूँ और इससे बेटर परफॉर्मेंस हो जाती है उसकी। लेकिन इसको मतलब परफॉर्मेंस तो ठीक ठाक ही है गाड़ी की, लेकिन भाई असेंबल इतने गंदे तरीके से किया है ना, गाड़ी आगे से पीछे तक आवाज़ कर रही है, इतने गंदे तरीके से असेंबल किया है। क्योंकि bike में ना इंजन लाइट आई थी तो उन्होंने उसको पूरा इंजन ही खोल डाला bike का, और इतने गंदे तरीके से असेंबल किया है ना भाई, क्या ही बताऊँ आपको। तो गलती किसकी है भाई कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो कैसी लगी कमेंट करना, लाइक करना और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करना। मिलते हैं जल्दी एक बेस्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।